परिचाय पिता जी हमारे घर का दर्वाजा कितना कमजोर और रूखा देख रहा है हाँ बेटे ये दर्वाजा आठ से दस वर्ष पुराना है किन्तु पिता जी ये दर्वाजा इतना कमजोर क्यों हो गया है बेटे ये संक्शारण के कारण हुआ है संग्शारण वो क्या होता है पिता जी? बेटे, संग्शारण वायो मंडल में उपस्थित नमी तथा अन्य कैसों की अभिक्रिया द्वारा धातूं को उनके अनेच्चिक योगिकों में रुपांतरित करने का मंद प्राक्रम है ये दर्वाजा लोहे से बना है तथा संग्शारण लोहे को शूरे निक्षेप में बदल देता है यही कारण है कि ये इतना पुराना तथा कमजोर दिख रहा है अच्छा पिता जी अब मुझे संग्शारण के बारे में पता चल गया है पिता जी क्या आप मुझे इसके बारे में और अधिक बता सकते हैं हाँ बेटे और अधिक जानने के लिए आज हम लोग वैदुत रसायन के बारे में अध्यान करेंगे उतेशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे वैदुत अबघटन को परिभाशित करना वैदुत अबघटन की क्रियाविधी का विशलेशन करना फैराडे के वैदुत अबघटन के नियम को समझना बैटरी को परिभाशित करना बैटरियों के प्रकारों को परिभाशित करना इधन सेल के बारे में जानना संग्शारण को परिभाशित करना जंग लगने के वैद्धतिरासायन सिध्धांत का विशलेशन करना और संग्शारण के रोक थाम की व्याख्या करना वैदुत अबघटन वैदुत अबघटन या इसके जलिये विलियन में वैदुत धारा की प्रवाह से होने वाले रासाइनिक अबघटन के प्राकरम को वैदुत अबघटन कहते हैं वैदुत अबघटनी सेल वो पात्र जिसमें वैदुत अबघटन का प्राक्रम संपन होता है वैदुत अबघटनी सेल कहलाता है इसमें एक वैदुत अबघटनी टैंक होता है जो किसी अचालक पदार्थ की बनी होती है वैदुत अबघटे द्रव अवस्था में या जलिये रूप में वैदुत अबघटनी टैंक में लिया जाता है तथा इसमें दो इलेक्ट्रोनिक चालक निमजित होते हैं इलेक्ट्रोडों को दिश्ट धारा के स्रोज से संपर्कित कर दिया जाता है वैसे इलेक्ट्रोड जो बैटरी के रण सिरे से संपर्कित होता है कैथोड कहलाता है तथा बैटरी के धन सिरे से संपर्कित इलेक्ट्रोड हैनोड कहलाता है वैद्वत अबघटन की क्रिया विधी जब किसी वैद्वत अबघट को किसी उचित विलाइक में घोला जाता है या द्रव अवस्था में लिया जाता है तो ये दो आवेशित कड़ों में तूटता है जो आयन कहलाता है जब विद्वत धारा प्रवाहित की जाती है तो आयन आरोपित विभुवांतर के प्रती अनुकरिया करते हैं तथा विप्रीत अवेश वाले इलेक्टोडों की ओर गती करते हैं अता रिन अवेश कैथोड की ओर तथा धन अवेश एनोट की ओर चला जाता है अपने नियत इलेक्टोट पर पहुँचकर आयन अपना आवेश त्याक कर उदासीन कन बनाते हैं रिन आवेश कैथोट से इलेक्ट्रोन ग्रहन करते हैं जबकि धना वेश एनोट को इलेक्ट्रोन प्रदान करते हैं आता एनोड पर आक्सी करण जबकि कैथोड पर अफकरण होदा है। वैदुत अबघटन के उत्पाद मुख्यता निम्नकारगों पर निर्भर करते हैं। वैदुत अबघट के पदार्थ की प्रकृति यदि वैदुत अबघटन वैदुत अबघट की दरव अवस्था अथ्वाजलिय विलियन में होता है तो इलक्टोडों पर निर्मित उत्पाद भिन होते हैं। वैदुत अबघट में प्रयूक्त इलक्टोडों के प्रकार। यदि प्रयुक्त इलक्टोड अक्रिय है तो ये अभिक्रिया में भाग नहीं लेता है या यदि इलक्टोड अभिक्रिया शील हूँ तो ये इलक्टोड अभिक्रिया में भाग लेता है तब वैदुत अभघटन के उत्पाद भिन होते हैं वैदुत अबघटन के उत्पाथ, वैदुत अबघटनी सेल में उपस्थित, विभिन आॉक्सी कारक एवं अपचायक स्पिशीज एवं उनके मानक इलेक्ट्रोड विभुवों पर निर्भर करते हैं जब कोई वैदुत रासायने का भिक्रिया, कतिकी ये रूप से इतने धीमे होती है कि ये घटित होता कतित नहीं होता है, तो कुछ अधिरिक्त विभाव, जिसे अधी विभाव कहते हैं, ऐसे प्राक्रम को घटित होने के लिए लगाना पड़ता है विलियन का सांदरन भी वैदुत अबघटन के उत्पात को प्रभावित करता है फेराडी के वैदुत अबघटन के नियम फेराडी के वैदुत अबघटन के प्रथम नियम किसी इलेक्टोट पर निक्षेपित, मुक्त या घुले पडार्थों की मात्रा वैदुत अबघटे विलियन या गलित प्रवाहित विद्धत धारा की मात्रा के समानुपाती होती है M क्योंके सीधे समानुपाती होती है जहां M, निक्षेपित या गुले पदार्थों की मात्रा है Q, विद्ध धारा की मात्रा है हम जानते हैं कि Q बराबर IT है M भी IT के सीधे समानुपाती होती है इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है M बराबर Z IT जहां Z पदार्थ का वैद्ध रसायनिक तुल्यांक कहलाता है किसी वैद्ध अबघट गलित या विलियन से प्रवाहित एक कुलोम की विद्धारा से निक्षेपित या गुले पदार्थों की मात्रा को Z से परिभाशित करते हैं फैराडे के वैद्ध अबघटन के दूतिये नियम जब भिन्न भिन्न वैद्ध अबघट से होकर विद्धारा की समान मात्रा को प्रवाहित किया जाता है तो इलेक्ट्रोडों पर मुक्त पदार्थों की मात्राएं उनके रासाइनिक तुल्यांग के दरफिमान के समानुपाती होती हैं फैराडी के वैद्ध अबघटन के नियम पर उधारण चलिए फैराडी के वैद्ध अबघटन के नियम पर एक उधारण लें किसी धात्विक पात्र जिसका कुल प्रिष्ठी एक शित्रफल 900 वर्ग सेंटीमीटर है पर 0.5 एंपियर की विद्ध धारा को दो घंडे तक प्रवाहित करने पर सिल्वर का विद्ध निक्षेपन होता है निक्षेपित सिल्वर की मुटाई ग्याद कीजिए चलिए इसका हल देखें यहां दिया हुआ मान है ए पराबर 900 वर्ग सेंटीमीटर आई पराबर 0.5 एंपियर हम जानते हैं कि निक्षेपित सिल्वर का त्रवेमान M पराबर ZIT से प्राप्त होता है इन मानों को रखने पर हमें M पराबर 4.09 ग्राम घं सेंटीमीटर प्राप्त होता है हम जानते हैं कि V पराबर M बटा D इन मानों को रखने पर हमें V पराबर 0.03837 गं सेंटीमीटर प्राप्त होता है मानले की निक्षेपित पदार्थ की मुटाई 1 सेंटीमीटर है हम जानते हैं कि X पराबर V बटा A इन मानों को रखने पर हमें x बराबर 7.67 गुणा 10 की घात रिन 4 सेंटीमीटर प्राप्त होता है धात्विक पात्र पर निक्षेपित सिल्वर की मुटाई 7.67 गुणा 10 की घात रिन 4 सेंटीमीटर है बैटरियां कोई बैटरी जिसका विद्धित उर्जा के सरोत के रूप में प्रयोग होता है मुलता एक विद्धित रासाइनिक सेल है जिसमें रेडॉक्स अभिक्रिया की रासाइनिक उर्जा विद्धित उर्जा में रुपांतरित होती है बैटरी श्रेडिं करम में चुड़े तू या तू से अधिक गेलवेनी सेलों की वेवस्था को प्रदशित करता है बैटरी के आवश्य कुन हैं? इनकी आयू लंबी होनी चाहिए बैटरी को हलका तथा सूसंबध होना चाहिए ये पुना आवेशित करने योगे होनी चाहिए प्रयोग में लाते समय इनकी वर्टता में अधिक परिवर्दन नहीं होना चाहिए बैटरीयों के प्रकार विविदिव वैवसाईक बैटरीयों को व्रिहत रूप से दू प्रकारों में वर्गिक रिद करते हैं प्रात्मिक बैटरियां प्रात्मिक बैटरियां लंबी अवधी के बाद रासाइनिक अभिक्रिया के रुख जाने से निश्क्रिये हो जाती हैं इसे पुना आवेशित या पुना प्रयोग में नहीं लाया जा सकता है उधारन के लिए शुष्क सेल तथा मर्क्यूरी सेल संचायक बैटरियां संचायक बैटरी को निश्क्रिय होने के बाद दिश्ट धारा प्रवाहित कर पुना आविशित किया जा सकता है तथा बैटरी को बार बार प्रियोग में लाया जा सकता है उधारण के लिए लेड संचाइक सेल, निकेल कैडमियम संचाइक सेल शुष्क सेल, इस सेल में जिंक का बिलनाकार पात्र होता है, जो एनोड का ही कारे करता है इसका कैथोड कारबन की छड़ होती है, जो चूनित MNO2 तथा कारबन से घिरी होती है इलेक्ट्रोडों के बीच का स्थान, अमोनियम क्लोराइड NH4Cl तथा ZNCl2 के नाम पेस्ट से भरा होता है बेहतर विद्द संपर्ग के लिए ग्रिफाइट की छड़ को पीतल की टूपी पहना दी जाती है, तथा बिलन को उपर से पिट्च से बंद कर दिया जाता है जिंक को वायूमंड लिए ऑक्सीजन से सुरक्षा देने के लिए जिंक पात्र को कार्ट बोर्ट से ढग दिया जाता है सेल का विभव लगभग 1.59 वोल्ट होता है शुष्क सेलों का टॉर्चों, ट्रांजिस्टर, रेडियों, खड़ियों इत्यादी में उप्योग होता है मर्कुरी सेल मर्कुरी सेल में जिंक मर्कुरी अमलगम का एनोड होता है तथा HGO तथा कार्बन का पेस्ट कैथोर्ट का कारे करता है वेद्द अब घटे KOH तथा ZNO का एक पेस्ट है वे अपने विसरजन के दौरान 1.35 वोल्ट का आचर विभव उत्पन करता है इसके जीवन काल में सेल का विभव अचर रहता है क्योंकि समक्री सेल अभिक्रिया में कोई भी ऐसा आयन नहीं होता है जिसकी सांद्रता विलियन में होने के कारण सेल की संपून कारे अवधी में बदल सकती हो मरक्यूरी सेल का हिर्दय पेस मेकरों, घड़ियों, कैमरों, श्रवन यंद्रों इत्यादी में व्रहत पैमाने पर प्रयोग होता है लेट संचायक बैटरी इसमें समानिता 6 वोल्टेक सेल श्रणी क्रम में जुड़े होते हैं प्रतेक सेल में एनोड इस्पंजी लेट से बना होता है तथा कैथोड लेट डाइयोक्साइड से भरा लेट का एक क्रिट है वैदुत अब घटे H2SO4 का विलियन है जो द्रविमान का 38 प्रतिशत होता है बैटरी के डिस्चार्ज के तौरान अभिकरिया में सल्फ्यूरिक अमल की खपत होती है तथा जिसके परिणाम सरूप अमल का घनत्व गिरता है जब विलियन का घनत्व एक तशमलाव दो शूनने ग्राम प्रति घन सेंटिमीटर के नीचे किरता है तो बैटरी को रिचार्ज करने की जरूरत परती है जब किसी बाहे दिश्ट धारस रोज से बैटरी को विद्ध उर्जा की आपूरती होती है तो सेल विद्ध अब घटनी सेल की तरह कारे करता है तथा रासाइनिक अभिक्रिया होती है किन्तु इलेक्टरोड अभिक्रियाएं बैटरी के डिश्चार्ज के दौरान होने वाली अभिक्रिया के विप्रेत अभिक्रिया करती है सेल की धारा आउटपुट को बढ़ानी के लिए एनोड तथा कैठोड को एक आंतर क्रम से प्यवस्थिक किया जाता है तथा एक दूसरे से कुछालग पदार्थों के स्तरों से प्रथक कर दिया जाता है प्रतेक वोल्टेक सेल में विप्रवान तर लगभग दो वोल्ट की होती है जससे आउटपुट बारा वोल्ट हो सके बैटरी के छे सेल श्रिणी क्रम में जुड़े होते हैं निकल, कैडमियम, सुंचाइक बैटरी इस प्रकार के सेल में एनूड कैडमियम का बना होता है तथा कैथोड में धातू ग्रेड होती है जिसमें निकल आकसाइड होता है वैदुद अब खटे के ओएच काविलियन है सेल की वोल्टेज लगभग 1.4 वोल्ट होती है बैटरी के डिशार्ज के दौरान जो इलेक्ट्रोन से चिपके होते हैं जिसे आविशन प्रक्रियाद्वारा पुना रूपांध्रित कर लिया जाता है इन सेलों को प्योग व्रहत रूप से इलेक्ट्रोनिक खड़ियों तथा केलकुलेटरों में होता है इन्धन सेल इन्धन सेल व्यद्ध रासाइनिक सेल है जिसमें आवक्सीक रित होने वाले पदार्थ वैद्ध अपगट्टे या इलेक्ट्रोन पदार्थ नहीं होते हैं बलकि एक बाहता आपूर्ती करने वाले पदार्थ हैं जिसका उपयोग श्रावन यंद्र में इन्धन के रूप में हो जकता है इन्धन सेल इन्धन की रासाइनिक उर्जा को बिना उश्मा इंजन के प्रयोग से सीधे विद्ध उर्जा में उरुपांद्रित करने की एक योगती है हाइडोजन जैसे पारंपरिक इन्धन की नियंत्रित सतित आपूर्ती का आपूर्ती का अक्सीकरन एनोट पर तथा ऑक्सीजन जैसे देहन के पारंपरिक पोशक की आपूर्ती का अपचयन कैथोड पर होता है सेल में जब तक हाइडोजन तथा ओक्सीजन की आपूर्थी होती रहती है, सेल चलता रहता है इधन सेल किसी प्रकार की प्रदूशन समस्याएं उत्वन्न नहीं करता है संशारन संशारन वायु मंडल में उपस्थेद नमी तथा अन्य गैसों की अभिक्रिया द्वारा धातूँ को उनके अनेच्चिक योगिकों में रूपांतरित करने का मंद्य प्राक्रम है उधारन के लिए चांदी का बदरंग होना, लोहे में जंग लगना, कौपर पर हरी रंग का लेव चड़ना तथा लेट का अपनी चमक खोना संग्शारन की दर को प्रभावित करने वाले कारक हैं धातूँ की अभिक्रिया शीलिता, अशुद्धियों की उपस्थिती, भायू एवं नमी, धातू में तनाव तथा वैद्वत अपखट्टी की उपस्थिती जंग लगने के वैद्वत रासाइनिक सिध्धांत इस सिध्धांत के अनुसार लोहे के अशुद्ध सतह आक्सीजन तथा कारबन टायोक्साइड युक्त जल की उपस्थिती में लगू वैद्वत रासाइनिक सेल की तरह वहवाहर करता है इस प्रकार के सेल को संशारन सेल ही कहते हैं शुद्ध लुहा एनोड की तरह तथा अशुद्ध सतह कैथोड की तरह वहवाहर करता है नमी जिसमें ओकसीजन या कारबन डै-ोकसाइड खुले होते हैं वैदुत अबघटे विलियन की तरह कारे करता है एनोट पर आइरन परमाणों का आक्सी करन होता है कैथोड पर हैच की घाद धन आयन द्वारा इलेक्ट्रोन ग्रहन कर लिया जाता है हाइटोजन परमाणों घुलित आक्सीजन को अपचाइद कर देता है इस प्रकार उत्पन फेरस आयन जल से होकर आइरन की सतह पर पहुंचता है और जहां इसका वायो मंड लिये आक्सीजन द्वारा फेरी कवस्था में आक्सी करन होता है जो जंग का निर्माण करता है संग्शारन की रोक्था संग्शारन से धातूँं की सुरक्षा की कई विध्या है इन में से कुछ निम्न प्रकार की है अवरोधक सुरक्षा इस विधी में एक अवरोधक फिल्म आइरन तथा वायो मंड ल आक्सीजन तथा ननी के बीच रखी जाती है उत्सरक सुरक्षा इस विधी में आइरन सतह को किसी अधिक सक्रिय धातूँ की परस से आच्छा दित कर देते हैं तिन से आइरन का आच्छा दन तिन बहुत कम विद्धन अत्मक होता है तथा इसका वायो में संग्शारन नहीं होता है जब तिन की परत को आइरन की सतह पर आरूपित किया जाता है तो ये जंग के विरुध सुरक्षित होता है विद्ध सुरक्षा इस विद्धी में आइरन को कुछ अधिक विद्ध सक्रिय धातू जैसे की मैकनीशियम, जिंक तथा अलियूमिनियम से संपरकित किया जाता है जंग विरुधी विल्यनों का उप्योग ये शारिये फासफेट तथा शारिये क्रूमिट के विल्यन है विल्यनों की शारिये प्रकृति H पिलस आयनों की उपलब्दधा को रोकती है जो आइरन की आक्सीकरण को Fe2 प्लस में पूरा करता है क्या आप जानते हैं? सामाने तापमान पर आइरन का नमी की अनुबस्तिती में सही तरा से संक्षारण नहीं होता है वैदुद अबघटन स्थाई रूप से बाल हटाने की एक मात्रविधी है जिसे खाते एवं आशद प्रशासन ने मनिता प्रदान की है सर्वु प्रथम बैटरी अलेसेंद्रों वोल्टा ने 1798 इस्वी में बनाया प्राकृतिक जल में संक्षारण की दर साधारण दातु की सतह पर जल की कती बढ़ने से बढ़ने की प्रवृत्ति होती है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं वैदृत अपखटे या इसके जलिये विलियन में वैदृत धारा की प्रवासे होने वाले रासायनिक अपखटन के प्राक्रम को वैदृत अपखटन कहते हैं जब किसी वैदृत अपखट को किसी विलाइक में घोला जाता है या द्रव अवस्था में लिया जाता है तो ये दो आवेशित कड़ों में तूटता है जो आयन कहलाते हैं किसी इलेक्टृट पर निक्षेपिद मुक्त या घोले पदार्थों की मात्रा वैदृत अपखट विलियन या गलित प्रवाहित विद्धारा की मात्रा के समानुपाती होती है जब भिन भिन वैदुद अबघट से होकर वैदुद धारा की समान मात्रा को प्रवाहित किया जाता है तो इलेक्टोडों पर मुक्त पदार्थों की मात्राएं उनके रासायनिक तुल्यान के द्रविमान के समानुपाती होती हैं बैटरी श्रेणी क्रम में जुड़े दो या तो से अधिक गेलवेनी सेलों की वैवस्था को प्रदशित करता है संग्शार और वायु मंडल में उपस्थित नमी तथा अन्य कैसों की अभिक्रिया द्वारा धातुओं को उनके अनेचिक योगिकों में रोपांद्रित करने का मंद प्राक्रम है लोहे के अशुद सतह आक्सीजन तथा कारबन डायोकसाइड युक्त जल की उपस्थिती में लगू वैदूत रासाइनिक सेल की तरहा वैवहार करता है इस प्रकार के सेल को संग्शार और सेल भी कहते हैं